गुड मॉर्निंग स्कॉलर। कल uh, किसी बच्चे ने कहा था कि uh, सर जो है ये आपने कॉस थीटा यहाँ पर क्यों लिखा हुआ है, क्योंकि अगर एस जो है वो नॉर्मल हो तो ज़ीरो हो जाता है। तो मैं उसको ये बताना चाहता हूँ कि जो हमने वेक्टर की बात करी है, एस वेक्टर जो है वो हमेशा नॉर्मल होगा और आउटवर्ड डायरेक्शन में होगा, ठीक है। और ये जो है हमेशा यहाँ पर ये आउटवर्ड डायरेक्शन में ही रहेगा। ये देखिए S vector is always normal to the surface pointed outwards, ठीक है। एस वेक्टर की बात हो रही है यहाँ, E S cos theta that is the scalar product, right. E dot S की जो वैल्यू है वो ई एस कॉस थीटा है, ई डॉट एस की वैल्यू क्लियर है ना, ये समझ में आ रहा है। और एस वेक्टर हमेशा नॉर्मल टू द सरफेस होगा और आउटवर्ड जो है वो शो करेगा। इसीलिए आप देखें इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन अगर पॉजिटिव चार्ज है तो आउटवर्ड्स हो, आउटवर्ड होता है, नॉर्मल होता है, ठीक है ना। तो नॉर्मल होगा अगर ये, तो फ्लक्स जो है वो नॉर्मल टू द सरफेस होता है, ये आपको पता होना चाहिए, क्लियर है। एस वेक्टर नॉर्मल का मतलब हुआ जो फ्लक्स है वो नॉर्मल टू द सरफेस होता है, क्लियर। तो यहाँ पर ये जो हम बात कर रहे हैं, इसके बाद आ, हम बात करेंगे एप्लीकेशन ऑफ गॉस थ्योरम। तो एप्लीकेशन ऑफ गॉस, गॉस थ्योरम कहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं हम, फाइंड आउट करने के लिए electric field due to point charge, ठीक है। तो पॉइंट चार्ज अगर हम देखें तो main centre of the imaginary cube पे अगर हम देखेंगे तो E dot D S is equal to Q epsilon naught आएगा। और ये कैसे आएगा एप्सिलॉन नॉट, हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम लिखेंगे close integral E dot D S is equal to Q over epsilon naught, ठीक है। ये गॉस थ्योरम होता है, ठीक है। अब अगर आ, किसी मेन सेंटर की बात करें, किसी पॉइंट पे बात करें, तो उसका एरिया क्या हो जाता है, वन हो जाता है, यानी close integral of E dot D S, close integral of D S, उसका जो पॉइंट चार्ज है तो वहाँ पर क्या होगा, ठीक है। तो इसकी बात करें हम तो यहाँ पर ई की वैल्यू और डी एस की वैल्यू, ये दोनों वैल्यू हमको पुट करनी पड़ेगी, तो क्यू ओवर एप्सिलॉन नॉट आएगा, ठीक है। नेक्स्ट है फेस सेंटर। तो फेस सेंटर पे क्या है, यहाँ पर close integral of E dot D S की वैल्यू आएगी Q over two epsilon naught. Centre of side पर आएगा epsilon close integral of E dot D S is equal to Q over four epsilon naught. And corner पे जो है वो आएगा जो है E dot D S is equal to Q over eight epsilon naught, ठीक है। तो ये तो आएगा, लेकिन कैसे आएगा ये जो है मेन पॉइंट यहाँ पर है। यानी अगर आप ये समझ जाएँ कि ये कैसे आ रहा है तो आप गॉस थ्योरम को अप्लाई करना सीख जाएँगे, ठीक है। इसी को हम एप्लीकेशन ऑफ गॉस थ्योरम कहते हैं, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए कि हमें electric field due to plane sheet of charge निकालना है, तो वो क्या आएगा, वो E is equal to sigma over two epsilon naught आएगा। और यहाँ पर सिग्मा क्या है, सिग्मा है सरफेस चार्ज डेंसिटी, ठीक है। और अगर इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो near a charge conducting surface निकालना है, मतलब उसके पास में कंडक्टिंग सरफेस है उसके पास में कहीं निकालना है, तो वो तो सिग्मा ओवर एप्सिलॉन नॉट ही होगा, ठीक है। तो अगर ये हमको निकालना आ जाए तो समझ लीजिए कि हमें अप्लाई करना आ गया, ठीक है। तो इसको हम आ, कैसे अप्लाई करते हैं इसको हम नेक्स्ट वीडियो में आ, हम इसको जानेंगे, ठीक है, क्लियर। तो आज के वीडियो में इतना ही, थैंक यू।